So hello friends, my name is Rishi and you are watching Science Kingdom. जैसे कि हमने अपने पिछले वीडियो में देखा कि इस ऑब्जर्वेबल universe में 10 रेज टू 24 प्लैनेट्स है। अगर आपको ऑब्जर्वेबल universe का मतलब नहीं पता तो बता देता हूँ। ये universe का एक हिस्सा है जिसकी रोशनी अब तक हमारे पास पहुंची है। सिंपल शब्द में कहूँ तो ये universe का ऐसा हिस्सा है जिसे हम देख सकते हैं। इसका डायमीटर 93 बिलियन लाइट ईयर्स इतना है, परंतु हमें असल universe की साइज नहीं पता। universe की साइज अगणित भी हो सकती है। तो इस universe के सभी प्लैनेट्स एक समान नहीं होते। कुछ अर्थ जैसे हैबिटेबल होते हैं तो कुछ पर जीवन नहीं हो सकता, तो कुछ अपने आप में ही खास होते हैं जिसके कारण वो हमें आकर्षित करते हैं। तो आज के इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं पांच सबसे Interesting एंड Strange Planets के बारे में। तो let's start the video. Number five, CoRot 7 b। हमारे solar system का हॉटेस्ट प्लैनेट वेनस है तो कोल्डेस्ट प्लैनेट यूरेनस। इमेजिन कीजिए हमने वेनस एंड यूरेनस को आधे भाग में काट दिया और उन्हें एक साथ चिपका दिया। यह होगी एक ऐसी दुनिया जिसके एक हिस्से में बहुत ज्यादा गर्मी तो दूसरे हिस्से में बहुत ज्यादा ठंड होगी। कुछ ऐसा ही या फिर इससे भी ज्यादा Interesting है CoRot 7 b। वैसे तो 2009 में ही इसकी डिस्कवरी हो चुकी थी। यह हमसे 489 लाइट ईयर्स दूर है। इसका रिवॉल्यूशन पीरियड 20 आवर्स है, पर यह ग्रह अपने तारे से 60 गुना नजदीक है कंपैरेटिवली अर्थ एंड सन के दूरी से। इसके वजह से ये अपने तारे के साथ टाइडली लॉक्ड है, यानी कि इसकी एक सतह हमेशा उसके तारे की तरफ होगी तो दूसरी तारे के विरुद्ध। उसके कारण पहले सतह पर टेम्परेचर होता है 2593 डिग्री सेल्सियस। ये इतना गर्म है कि ये चट्टान को भी पिघला दे, या कभी-कभी तो चट्टानों की बारिश भी होती है। तो इसकी दूसरी सतह पर टेम्परेचर होता है माइनस two hundred and thirty five point five degree Celsius और इसी के वजह से इसे a world of violent extremes and two hells in one भी कहा जाता है। इस ग्रह पर मरना तो तय है, पर आपके हाथ में है जलकर मरना या फिर जमकर। नंबर 4, 55 Cancri e। अगर मैं आपसे सवाल पूछूं कि भविष्य में ऐसा कौन सा इंसान होगा जो सबसे ज्यादा अमीर होगा, आप सबके जवाब अलग-अलग होंगे, पर मेरा जवाब होगा जो भी 55 Cancri e पर माइनिंग करेगा वो, क्योंकि इसका वन थर्ड हिस्सा डायमंड से भरा हुआ है। ये प्लैनेट 2004 में ढूंढा गया था। ये हमसे 40 लाइट ईयर्स दूर है। वैसे तो ये कार्बन का बना है, पर यहाँ का टेम्परेचर 2204 डिग्री सेल्सियस है और इस ग्रह पर एक्ट होने वाले ट्रीमेंडस प्रेशर के कारण इस ग्रह का वन थर्ड हिस्सा डायमंड का बना है, जिसकी कीमत है 27 nonillion dollars. Number 3, H D 189733 b. आप सबको बारिश तो बहुत पसंद होगी, पर इस ग्रह को जानने के बाद इस ग्रह जैसी बारिश आप कभी भी नहीं चाहोगे। ये ग्रह हमसे 64.5 लाइट ईयर्स दूर है। ये 2005 में डिस्कवर किया था। इसका एटमॉस्फेयर सिलिका से बना है और इस ग्रह का टेम्परेचर 930 डिग्री सेल्सियस है, जिसके कारण सिलिका मेल्ट होती है और ग्लास में बदल जाती है और उसके बाद यहाँ कांच की बारिश भी होती है और यहाँ 8700 किलोमीटर पर आवर की तेजी से हवा भी चलती है, जिसके कारण ये कांच की बारिश और भी डेंजरस लगती है। ये प्लेनेट जितना Interesting है उतना ही डेडली भी है। Number 2, G J four three six b. ये ग्रह नेपच्यून के आकार का है। ये 33 लाइट ईयर्स दूर है। ये 2004 में डिस्कवर हुआ था। वैसे तो ये प्लेनेट बर्फ का बना है, जिसका एवरेज टेम्परेचर 439 डिग्री सेल्सियस है। जी हाँ, इसलिए इसे one of the most exotic contradiction that we know of भी कहा जाता है। वैज्ञानिकों की माने तो ये पॉसिबल हुआ है सिर्फ और सिर्फ इसके बहुत ही स्ट्रॉन्ग ग्रेविटेशनल फोर्स के कारण, जिससे पार्टिकल्स करीब आकर आइस बन गए और ये आइस सेवन है और ये हमारी नॉर्मल आइस नहीं है, ये बहुत ही अद्भुत है और ये आइस इवापोरेट भी नहीं होती और जिसके कारण यहाँ बारिश भी नहीं होती। इमेजिन कीजिए एक ऐसा बर्फ जो जल रहा है, यानी कि बर्निंग आइस। ये सिर्फ पॉसिबल है GJ 436 b पर। Number 1, GJ 1214 b. ये प्लेनेट हमसे 40 लाइट ईयर्स दूर है। ये 2009 में डिस्कवर किया था। ये एक ओशन ऑफ वर्ल्ड है क्योंकि ये पूरा का पूरा पानी से बना है। जहां तक भी हमारी नजर जाए वहां सिर्फ और सिर्फ पानी है और इसकी डेप्थ एटलीस्ट 200 किलोमीटर्स है। यहाँ का एवरेज टेम्परेचर 200 डिग्री सेल्सियस है, पर इसके स्ट्रॉन्ग ग्रेविटेशनल फोर्स के कारण ये वाटर लिक्विड स्टेट में रहता है। ये इसकी खासियत नहीं है, इसके तट में है इसकी कोर, जो आइस सेवन से बनी है, जो बहुत ही अद्भुत है। और ये बर्फ वाटर के साथ फ्रीज होने से नहीं बनी, क्योंकि ये बनी है वाटर के ट्रीमेंडस प्रेशर के कारण। प्रेशर के कारण वाटर कंप्रेस होकर सॉलिड स्टेट में बदल गया है। इमेजिन कीजिए एक ऐसा बर्फ जो बिल्कुल भी ठंडा नहीं है। ये कितना अजीब है और ये सिर्फ पॉसिबल है G J one two one four B पर। इस वीडियो को देखने के बाद आपका universe को देखने का नजरिया ही बदल चुका होगा। तो इसे देखने के बाद आपको पता चल ही गया होगा कि बारिश भी कितनी जानलेवा हो सकती है, ग्रह भी बहुत अमीर हो सकता है और ग्रेविटेशनल फोर्स क्या-क्या कर सकता है। ये तो थे सिर्फ पांच प्लैनेट्स, वैसे तो इनकी मात्रा हंड्रेड्स में हो सकती है। अभी तो हमने स्पेस एक्सप्लोरेशन की शुरुआत की है। जैसे जैसे हम इसमें तरक्की करेंगे वैसे ही इस universe की मिस्ट्रीज धीरे-धीरे कम होती जाएंगी। ये तो साफ है कि universe लिमिटलेस एंड अनप्रेडिक्टेबल है और इस universe के लिए कुछ भी इम्पॉसिबल नहीं है। तो आपको कौन सा ग्रह सबसे ज्यादा Interesting एंड स्ट्रेंज लगा वो कमेंट में जरूर लिखें। अगर आपको ऐसे ही interesting facts and interesting knowledge पसंद है तो science किंगडम इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए एंड अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए। Thank you.